We are going to learn lesson number 1.1, Bridge in Class 2. So let's start. बच्चों हम Bridge किसको बोलते हैं? Bridge को हम हिंदी में पुल बोलते हैं. हम bridges इसले बनाते हैं हमारे शेहरों में, इसले बनाते हैं हम एक जगा से दुसरी जगा जा सके. बच्चों आपने देखा होगा, आप जब train पे travel करने जाते हैं, देखो एक bridge बनी होती है, जो आप उस पे चड़ कर जाते हो, एक जगा से दुसरी जगा जाने के लिए. और आपने देखो बहुत सारी river देखी होगी, नदी देखी होगी, वहाँ पे भी देखो बहुत सारी bridges बने होते हैं, जहाँ पे हम आसानी से एक जगा से दुसरी जगा जा सकते हैं. हमारे शेहरों में bridge बनाते हैं, तो आज हम इस बहुत अच्छी poem पढ़ने जारें, जिसका नाम है bridge, जिसको हम हिंदी में pool बोलते हैं, bridge, the name of poem is bridge, जिसका मतलब होता है bridge, bridge बच्चो इसलिए बनाया जाता है, जहाँ पे हम एक जगा से दुसरी जगा जा सकते हैं, so let's start. Listen and recite the poem with action, this is the poem in unit 1, so we'll start our poem. Boat sails on the rivers, boats हम किसको बोलते हैं बच्चो हम जहाँ को बोलते हैं, boat कहां सफर करती हैं, reverse में, नदी में चलती है, boat कहां चलती हैं बच्चो नदी में चलती है, and ships sail on the seas, और ship जो होती नजर पे हम बहुत सारा सामान लेके जाते हैं, ships के अंदर, अब बहुत सारे लोग काम करते हैं, तो ship भी कहां चलती है, बच्चो seas में, sea का मतलब होता है, नदी और दर्या, उसको हम क्या बोलते हैं, seas, but clouds dad sail across the sky, children this is a picture of clouds, clouds you have seen in the sky, clouds बच्चो आपने sky में जरूर देखा होगा, clouds कहां सफर करता है, clouds sky पे चलता है, are prettier than these, बच्चो इस पोयम में क्या लिखा है, board जब, board sails on the rivers, board जब नदी में चलती है, नदी में सफर करती है, and ships sail on the seas, ship कहां चलती है, बच्चो नदी में चलती है, लेकिन जो clouds है, but the clouds that sail across the sky, sky, but the clouds है, जो बच्चो sky में चलती है, sky में सफर करती है, are prettier in this, से बहुत खुबसूरत लगते है, आप यहाँ पे देख रहो, जो clouds sky में सफर करता है, चलता है, तो बहुत खुबसूरत दिखता है, किस से बच्चो, board से और ship से, बहुत खुबसूरत दिखता है, pretty है, यानि मतलब होता है, खुबसूरत और सुन्दर, there are bridges on the rivers, मतलब बच्चो, हम जब river जो नदी के उपर जो बनाई जाती है, bridges, यहाँ पे हम बहुत सारी bridges बनाई जाती है, जहांके हम एक जगा से दुसी जगा हम जा सके, as pretty as you please, लेकिन जो बच्चो, जो bridges river पे नदी पे बनाई जाती है, उन सबसे सुन्दर वाली bridge कौन सी लग रही है बच्चो? Now, here you can see, this is the picture of clouds, जब clouds, sky में सपर करता है, travel करता तो बहुत सुन्दर लगता है, this is the picture of rainbow, there are seven colors in the rainbow, you can see, over here violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red, यह आप देख सकते हो, जब clouds, यह sky में सपर करता है, तो rainbow कितना खुबसूरत दिखाई देता है, इन दोनों के बीच में एक यह जो है, यह क्या बन जा रहा है, एक breeze बन जा रहा है, जो के बहुत सुन्दर दिखाई दे रहा है, There are bridges and the rivers as pretty as you please, लेकिन जो river के पास bridges बनाई जाती है, उन सबसे अच्छी bridge कौन सी लग रही है, जो heaven में, जो bridge बनी हुई है, वो कितनी सुन्दर लग रही है, जो clouds के बीच में एक rainbow आया है, इन दोनों के बीच एक जो bridge बन रही है, वो बहुत सुन्दर लग रही है, इन सबसे बहुत सुन्दर लग रही है, बनता बो डैड़ ब्रिज इस heaven and over top the trees, लेकिन जो rainbow bridge बन रही है, sky पर, आप देख सकते हो, वो बहुत खुबसूरत लग रही है, जो rainbow bridge sky पे बन रही है, जो हमारे heaven में जन्दर ने बन रही है, ये सबसे बहुत सुन्दर लग रही है, और over top the trees का मतलब होता बच्चों, बाड़ो के उपर क्या होता है, हमारा rainbow, sky और clouds होता है, तो उन सबसे अच्छी bridge कौन सी लग रही है, हमारी rainbow bridge बहुत सुन्दर लग रही है, and build a road from earth to sky, as prettier far than this, और बच्चों, ये clouds के बीच में हमारा क्या बन रहा है, आप देख सकते हो, there are two clouds, अब clouds के बीच में एक rainbow आया है और इन दोनों के बीच में एक road बन रहा है, जो are to sky तक जा रहा है, वो बहुत खुबसूरत दिख रहा है, इन दोनों से boat के, sheep से बहुत सुन्दर और खुबसूरत दिखाई दे रहा है, और इस poem को किस ने लिखा है बच्चों, Christina Rossi टी ने, तो शाल जी से, storms, बहुत से, शें लुद, सब से हैं, झाल यहा है ओ दोन है है, वो बन दोनों के बच्च्चों के बीच से से, बच्च के बादास बहूं से सेने में एक च्च कह से बीच लिख है। the rivers as pretty as you please but the boat that reach heaven and over top the trees and build a road from earth to sky is prettier far than this